नमस्कार, आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल शिक्षा सबको में। हम लोग उच्चतर माध्यमिक कक्षा यानी कि इंटरमीडिएट का व्यवसाय अध्ययन विषय पढ़ रहे हैं। इस विषय के वीडियो को प्रारंभ करने से पहले मैं आप लोग को चाहूँगा कि अगर आप लोगों को हमारा चैनल अच्छा लगा तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए और साथ साथ नोटिफिकेशन जो बेल आइकन होता है इसको भी दबाइए ताकि आपको हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। ठीक है, और आप लोगों के साथ मैं अपना व्हाट्सएप नंबर भी शेयर करूंगा जो कि है seven eight nine five eight six zero seven five seven और हमारा इंस्टाग्राम आईडी जो कि है siksha sabko. तो इन सब माध्यमों से आप हमको मैसेज के द्वारा संपर्क कर सकते हैं। हम आपकी जो भी परेशानी होगी उसको सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। और साथ में आप लोगों से एक बार फिर वो अनुरोध रहेगा कि आप लोग अपने जानने वाले, अपने दोस्त जो कि किसी भी हिंदी माध्यम के बोर्ड से पढ़ रहे हों, उनके साथ हमारे इन वीडियोज़ को और हमारे चैनल को ज़रूर शेयर कीजिएगा। साथ ही आप लोगों को, सभी लोगों को हमारे शिक्षा सबको परिवार की ओर से बहुत बहुत होली की हार्दिक शुभकामनाएं। हम लोग जो अभी तक पढ़ रहे थे मॉड्यूल एक पढ़ रहे थे, लेकिन अभी कुछ जो विद्यार्थी हैं उन्होंने अनुरोध किया कि उनकी परीक्षाएं आने वाली हैं, तो उसके हिसाब से हम लोग, क्योंकि परीक्षा में जो मॉड्यूल वन टू थ्री जो पहली किताब में है वो उसमें से कोर्स नहीं आता है, वो सिर्फ असाइनमेंट के काम आता है। तो हम लोग मॉड्यूल चार आज से प्रारंभ करेंगे जो कि एग्ज़ाम में आता है। यहाँ से मॉड्यूल चार से शुरू होता है। तो मॉड्यूल चार का शीर्षक है व्यवसाय प्रबंध प्रकृति एवं क्षेत्र। तो इसके अंतर्गत हम पाठ दस पढ़ेंगे जिसका कि शीर्षक है प्रबंध के मूलाधार। तो इसमें हम जानेंगे कि किस प्रकार से प्रबंध जो है वो व्यवसाय के चलने के लिए, किसी संगठन के चलने के लिए कितना ज़रूरी है, कितना आवश्यक है। तो हम लोग जब देखते हैं तो प्रबंध जो है वो एक व्यापक विषय वस्तु है, मतलब बहुत बड़ा है, ठीक है ना। तो जैसे एक गृहिणी है, मान लीजिए घर में एक गृहिणी है, वो घर के सभी कामों का प्रबंध करती है, वो भी कई काम वो खुद करती है और कई कामों को वो दूसरों से करवाती है। साथ ही साथ प्लानिंग करना कि किस प्रकार से क्या काम करना है, आज खाने में सुबह क्या बनेगा, शाम को क्या बनेगा, रात को क्या बनेगा, उसका उसका डिसाइड करना, ठीक है ना। तो इस प्रकार के उसे बहुत सारे काम करने पड़ते हैं। हो सकता है कुछ काम वो दूसरों को बांट देती है, हो सकता है उसके पास कोई नौकर हो घर में काम करने वाला, या फिर अपने बच्चों को भी बोल सकती है कि इस काम में मेरी मदद कर दीजिए। तो इस प्रकार से वो अब पूरे घर का एक प्रबंध करती है। इसको आप जो होम साइंस आप पढ़ते हैं उसमें भी इस विषय में आप पढ़ते हैं कि किस प्रकार से जो गृहिणियाँ हैं वो भी प्रबंध के कार्य से जुड़ी होती हैं। इसी प्रकार से मान लीजिए एक स्कूल का अध्यापक है, उस स्कूल के अध्यापक को अगर एक पिकनिक ले जाना है, पिकनिक में बच्चों को ले जाना है, तो वो भी एक प्रबंध का काम है, ठीक है ना। उसमें क्या है, उसमें भी उसको कई प्रकार के निर्णय लेने पड़ते हैं कि भाई कैसे किन किन छात्रों और अध्यापकों को लेके जाना है, किस क्लास तक के छात्र जाएंगे, कहाँ जाएंगे, कब जाएंगे, किस तारीख को जाएंगे, कितने पैसे बच्चों से कलेक्ट करने होंगे और किन स्रोतों से अगर और दूसरे तरीके से पैसे इकट्ठे करने हैं तो वो कैसे मिलेंगे, ठीक है ना, किस समय तक पिकनिक से लौट कर आएंगे। तो इस प्रकार के उसे कई निर्णय लेने पड़ते हैं और साथ ही वो अपनी सहायता के लिए अन्य व्यक्तियों को दायित्व भी सौंप सकता है। जैसे वो कह सकता है कि भाई आपको ये काम करना है, आपको ये काम करना है, बस का इंतजाम किसी और को करना है, खाने पीने का किसी और मास्टर को करना है, ठीक है ना। तो अध्यापकों को या छात्रों को वो काम बांट भी सकता है। तो इस प्रकार वह ये कार्य जब किसी अन्य अध्यापक को दिया जाता है तो वह अपनी क्षमता और रुचि के अनुसार अलग ढंग से उस कार्य को संपन्न कराता है। मतलब अगर आप किसी एक एक्स अध्यापक से काम कराएंगे, पिकनिक को की व्यवस्था करने को कहेंगे, तो उसका इंतजाम करने का तरीका दूसरा होगा, और अगर वही काम आप किसी वाई को बताएंगे तो उसका काम करने का तरीका अलग होगा। तो जो प्रबंध है वो एक मतलब ऐसी विषय वस्तु है जो कि दूसरों के साथ मतलब कि सबके साथ अलग-अलग होती है। वो एक मनुष्य के जो प्रकृति है, प्रवृत्ति है, उस पर भी निर्भर करती है। तो अपनी क्षमता और रुचि के अनुसार अलग ढंग से अलग-अलग व्यक्ति उस कार्य को करेगा, ठीक है ना। आइए अब एक और उदाहरण ले सकते हैं हम लोग इसी में ही। जैसे आपके आसपास आपने कई सारी पंसारी की दुकानें देखी होंगी, मतलब जनरल स्टोर की दुकानें देखी होंगी। तो अगर आप किसी दो दुकानों का उदाहरण लें जो कि एकल स्वामित्व में चलाई जा रही हो, मतलब जिनका के स्वामी एक ही हो, सिंगल हो, ठीक है ना, तो आप देखेंगे कि दोनों बहुत से कार्य करते हैं, दोनों ही, ठीक है ना। जैसे बाहर से सामान खरीदते हैं, ठीक है ना, वो क्योंकि वो तो क्या है, वो फुटकर विक्रेता हैं, तो वो थोक से सामान खरीदेंगे, उन्हें फिर उपभोक्ता को बेचेंगे। जो बेचेंगे इस सब का कुछ दुकानदार उसका रिकॉर्ड रखेगा, एक दुकानदार हो सकता है दूसरा उसका रिकॉर्ड ना रखे। इसी टाइप से टैक्स का भुगतान करेंगे, जो उनके पास कर्मचारी उसने रखे होंगे उनके सुपरविजन करेंगे, उनको देखेंगे और बिक्री को बढ़ाने का प्रयास करेंगे। इस प्रकार कई सारे काम करेंगे। तो ये दोनों दुकानदार इन कामों को कैसे करेंगे, वो उनकी क्षमताओं और अन्य कारकों, ठीक है ना, बहुत सारे कारक हो सकते हैं, जैसे उस दुकान की जगह कहाँ है, वो दुकान स्थित कहाँ है, ऐसे कई सारे कारकों के पर निर्भर करता है, ठीक है ना। तो अगर आप इन सभी उदाहरणों का विश्लेषण करेंगे तो ये पाएंगे कि सभी में, चाहे वो गृहिणी वाला एग्जाम्पल हो, स्कूल अध्यापक का हो, पंसारी की दुकान का हो, एक चीज़ समान होती है कि ये सभी लोग महत्वपूर्ण कार्यों के प्रबंध में लगे हैं, जैसे कि गृह कार्य, स्कूल की पिकनिक व्यवस्था एवं व्यवसाय। अतः हम प्रबंध को प्रत्येक स्थान पर देखते हैं, मतलब प्रबंध जो है वो यूनिवर्सल है, ठीक है ना, सार्वभौमिक है।
ये एक बहुत बड़ी विशेषता प्रबंध की है, ठीक है ना। और इसमें, इस पाठ में जो आप पढ़ेंगे उसमें व्यवसाय के प्रबंध और उसकी विशेषताएं, प्रकृति, महत्व, कार्य और सामान्य सिद्धांतों के बारे में पढ़ेंगे जो प्रबंधन प्रक्रिया में प्रबंध कार्यों को दिशा निर्देश प्रदान करते हैं, ठीक है ना। इसको हम सरल भाषा में समझते हुए चलेंगे। तो सबसे पहले जो बात आती है वो आती है Prabandh ka arth की, कि प्रबंध क्या होता है। तो आप एक व्यवसायिक इकाई का उदाहरण ले सकते हैं, चाहे वो कोई उद्योग हो या कोई व्यापारिक संगठन हो। तो दोनों ही में, दोनों को प्रारंभ करने के लिए क्या जरूरी चाहिए होता है हमको? कुछ धन चाहिए होता है, थोड़ा माल चाहिए होगा, कुछ मशीनें चाहिए होंगी, कुछ आदमी चाहिए होंगे या मनुष्य चाहिए होंगे। तो ये सब क्या होते हैं, ये सब चीज़ें जो होती हैं ये व्यवसाय के साधन कहलाते हैं। तो ये जो सारे व्यवसाय के साधन हैं, ठीक है ना, इनकी ही सहायता से आप उत्पादन या व्यापार जो भी जिस काम में भी आप संलग्न हैं उसको अंजाम देते हैं, उसको करते हैं, ठीक है ना। लेकिन आप देखेंगे कि बहुत सारे जो दो एंटिटीज़ हैं, अलग-अलग दो कंपनियां हैं, उनमें धन भी मान लीजिए एक समान है, माल भी एक समान है, मशीनें भी एक समान हैं और लोग भी उन्होंने एक समान रखे हुए हैं, ठीक है ना। लेकिन फिर भी वो जो दोनों इकाइयां हैं वो अलग-अलग उत्पादन देंगी, मतलब वो एक बराबर उत्पादन नहीं देंगी, उनमें उत्पादन अलग-अलग ही होता है, ठीक है। तो अलग-अलग संगठनों का उत्पादन अलग होता है। क्यों ऐसा क्यों होता है? ऐसा काम इसलिए होता है कि हो सकता है कि एक जो कंपनी है वो दूसरे कंपनी से किसी और मामले में आगे है, ठीक है ना। वो मामला क्या है, वो चीज़ क्या है, वो है प्रबंध, ठीक है ना। तो होता क्या है, जो साधन होते हैं वो खुद ही तो उत्पादन देते नहीं है, ठीक है ना। उनको भी क्या करना होता है, उनको भी किसी एक, एक गाइडेंस की या एक, एक प्रबंध की आवश्यकता होती है, ठीक है ना। तो <clears throat> एक जैसा धन, कच्चा माल, मशीनें, मनुष्य प्रक्रिया होते हुए भी अलग-अलग संगठनों का उत्पादन अलग-अलग होता है और विभिन्न साधनों का सर्वोत्तम प्रकार से प्रयोग कर उत्तम उत्पादन कर पाना ही प्रबंध कहलाता है। मतलब आप जो साधन आपके पास उपलब्ध हैं उनका सर्वोत्तम प्रकार से, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा उत्तम प्रकार से प्रयोग करके आप ज़्यादा से ज़्यादा यानी कि उत्तम उत्पादन, जिसकी गुणवत्ता भी अच्छी हो और जो नंबर में भी ज़्यादा हो, तो उसको उत्पादन करना ही प्रबंध कहलाता है, ठीक है ना। मतलब कुल मिला के है कि जो आपने साधन पढ़े जैसे धन, माल, मशीनें और मनुष्य, इनका मतलब इनका अच्छे तरीके से इस्तेमाल करना ही प्रबंध कहलाता है। अगर आप सामान्य शब्दों में इसको समझना चाहें तो आप मतलब इन सब चीज़ों के, इन सब चीज़ों को लेते हुए अधिक से अधिक अगर उत्पादन कर पा रहे हैं तो आपका प्रबंध अच्छा है, और अगर आपके उत्पादन में कमी है तो आपका प्रबंध सही नहीं है। प्रबंध दोनों स्थितियों में है।
इसमें सफलता पाना इस पर निर्भर है कि संसाधनों का कितना उत्तम प्रबंध किया गया है, किस प्रकार से आप ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी तरीके से उसका प्रबंध कर पा रहे हैं। प्रबंध का उद्देश्य क्या है? मनुष्यों, धन, मशीनों एवं माल यानी कि साधनों का उचित निदेशन एवं समन्वय। निदेशन किसे कहते हैं? निदेशन कहते हैं डायरेक्शन देने को, ठीक है ना, कि किस प्रकार से कहाँ आपको चीज़ों को लगाना है, उनको कहाँ लगाने के लिए निर्देश देना है, किस प्रकार का काम आवंटित करना है। अगर अगर हम मनुष्यों की बात करते हैं तो ठीक है ना। और धन की बात करें तो धन को भी लगाने का होता है कि आपको किस व्यवसाय में डालना है, कितना डालना है, कच्चा माल कितना खरीदना है, उसमें कितना पैसा देना है, बहुत सारे प्रकार के आपको काम करने पड़ते हैं। तो उचित निदेशन यानी कि डायरेक्शन और समन्वय यानी कि कोऑर्डिनेशन। तो प्रबंध में बहुत सारे काम होते हैं और सबसे ज़्यादा ज़रूरी काम होता है, सबसे ज़्यादा ज़रूरी काम होता है समन्वय का। मतलब सारे के सारे जो काम हैं, जो कार्य हैं, उनको इकट्ठा करना, ठीक है ना, उनको एक साथ एकत्र करना, समन्वय करना, उनको एक एक तरीके से एक एक दिशा में इन सबसे काम करवाना। तो समन्वय कर इच्छित उद्देश्यों जो उन जो चाह रहे हो आप, वो ऑब्जेक्टिव्स और परिणाम और पूर्व निर्धारित लक्ष्यों को प्राप्त करना, ठीक है ना। तो प्रबंध का जो काम है, जो मेन मकसद है वो क्या है कि आप उचित निदेशन और समन्वय कर इच्छित उद्देश्यों या परिणामों और पूर्व निर्धारित लक्ष्यों को प्राप्त करेंगे, ठीक है ना। तो साधन, हमने ऐसे बात करी, साधन स्वतः उत्पादन में परिणित नहीं होते हैं। इसका मतलब क्या है कि साधनों से अपने आप उत्पादन नहीं हो जाता है। जब उनको एक ऊपर से प्रबंधन मिलता है, उनको एक Management करने वाले मैनेजर मिलता है, वो बताता है कि किस प्रकार से आपको उत्पादन करना है, ठीक है ना। तो जब एक डायरेक्शन मिलती है तो कोऑर्डिनेटेड एफर्ट्स के माध्यम से उत्पादन हो पाता है, ठीक है ना। प्रबंध से अभिप्राय है विभिन्न क्रियाओं का निर्वाह, जैसे कि नियोजन, संगठन, नियुक्तिकरण, निर्देशन एवं नियंत्रण। तो इन सब के बारे में हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। ये सारे क्या है, बहुत सारी प्रबंधन की क्रियाएं हैं, यानी कि प्रबंधन के कार्य हैं, Prabandh ke kary हैं। अब है प्रबंध के उद्देश्य। तो प्रबंध के क्या उद्देश्य होते हैं? सबसे पहला उद्देश्य होता है संसाधनों का अनुकूलतम उपयोग। अब संसाधन क्या है? संसाधन वही हैं, मानव, ठीक है ना, मशीन, पैसा, ये सब चीजें। तो प्रबंधन को क्या, प्रबंध के अंतर्गत क्या होता है? प्रबंधन, प्रबंध को न्यूनतम प्रयासों एवं संसाधनों द्वारा अधिकतम उत्पादन करने का प्रयास करना चाहिए। मतलब कम से कम साधनों का प्रयोग करते हुए ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन की ओर ध्यान प्रबंध को देना चाहिए। मानव संसाधन एवं उपलब्ध सामग्री का उचित प्रयोग करके एक संगठन को अच्छे परिणाम अच्छे परिणाम प्राप्त करने होते हैं। तो जो चीज़ें आपके पास उपलब्ध हैं उनकी ही सहायता से आपको अच्छे से अच्छा परिणाम देना होता है, ठीक है ना। वो कैसे दे पाते हैं आप? प्रबंध की सहायता से। अगला है उत्पादन के सभी घटकों के अधिकतम प्रयोग द्वारा उत्पादकता में वृद्धि। मतलब तो जो उत्पादन के जो सभी घटक हैं, घटक मतलब जो जो चीज़ें उसके अंदर इन्वॉल्व हैं, मनुष्य भी उसमें शामिल हैं जो उत्पादन में सहयोग कर रहे हैं, धन भी शामिल है और मशीनें भी शामिल हैं, ठीक है ना। तो इन सब के अधिकतम प्रयोग द्वारा उत्पादकता में वृद्धि, ठीक है ना। आपको जो प्रोडक्टिविटी है उसमें इंक्रीज करनी है, उसको बढ़ाना है, उत्पादकता को बढ़ाना है। उत्पादकता का मतलब हुआ कि आप दिए हुए एक इकाई में कितना उत्पादन कर पा रहे हैं। तो आप जब आप उसमें उत्पादन में मतलब उसी दी हुई सामान से ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन कर पाएंगे तो आपकी उत्पादकता ज़्यादा कहलाएगी, ठीक है ना। दिए गए सामान और दिए गए समय में अगर आपने उत्पादन बढ़ा दिया तो आपकी उत्पादकता में वृद्धि हुई है। इसी प्रकार से पूंजी पर उचित प्रत्याय, तो प्रबंध का एक उद्देश्य ये भी है कि जो पूंजी आपके प्रबंध में, प्रबंध में तीन लोग होते हैं, एक तो हो गया मालिक, ठीक है ना, एक होता है दूसरा जो कि उस पूरे चीज को मैनेज करता है। तो प्रबंध अलग होता है, प्रबंध का काम होता है Management करना, ठीक है ना, मैनेज करना चीज़ों को, और मालिक का काम होता है उसमें पैसा लगाना। कई बार मालिक भी प्रबंधन का हिस्सा होते हैं, प्रबंध का हिस्सा होते हैं, और कई बार नहीं भी होते हैं, वो मैनेजर्स रखते हैं अपने, ठीक है ना, जो कि प्रबंध करते हैं। तो जो मालिक जो पूंजी लगा रहा है बिजनेस में, जो पैसा लगा रहा है, उस पर उसको उचित प्रत्याय यानी कि रिटर्न मिलना चाहिए, ठीक है ना। तो उसको उचित प्रत्याय देना भी प्रबंध का एक उद्देश्य है। इसके बाद ख्याति निर्माण। ख्याति निर्माण का क्या मतलब है? आपकी प्रसिद्धि करना, ठीक है ना, मतलब जो कंपनी है उसको पॉपुलर करना, उसको पूरे में फेमस करना। तो प्रबंध को आकर्षक भवन, अच्छे उत्पादन, उचित मूल्य, उत्पाद की श्रेष्ठ किस्म आदि के द्वारा संस्था की ख्याति का निर्माण करना चाहिए। अभी जैसे आप देखते हैं बहुत बड़ी जो कंपनियां हैं उनकी अपने आप में एक अलग इमेज होती है, ठीक है ना। तो वो क्यों है? वो क्योंकि उन्होंने बहुत सालों की मेहनत के बाद उस जो ख्याति है उसका निर्माण किया है, ठीक है ना। जैसे आप अगर नमक लेते हैं तो एक, एक पर्टिकुलर कंपनी का लेते हैं, ठीक है ना। इसके पश्चात है बदलते वातावरण की चुनौतियों को स्वीकार करना। तो हमने शुरू में पढ़ा था पहले पार्ट में कि पर्यावरण जो होता है, व्यावसायिक पर्यावरण क्या होता है। तो जो उप, जो पर्या, जो संगठन या जो उपक्रम बदलते पर्या, वातावरण की चुनौतियों को स्वीकार करने में असमर्थ हो जाते हैं, उनका जीवित रहना संभव नहीं होता है। धीरे धीरे वो उपक्रम खत्म हो जाते हैं। इसलिए प्रभावी जो प्रबंधन है, जो इफेक्टिव Management है, वो भविष्य में होने वाली चुनौतियों के समाधान को खोज करके संगठन के उद्देश्यों को प्राप्त करने का रास्ता निकालता है, ठीक है ना। तो मतलब क्या है कि वो भविष्य में होने वाले जो चेंजेस हैं, जो परिवर्तन है, उनको पहले ही भांप लेता है, जो अच्छा प्रबंधन होता है, और उसके हिसाब से अपने जो कार्य क्रियाकलाप हैं उनको चेंज करता है, ठीक है ना। फोरकास्टिंग कहते हैं उसको, ठीक है ना, भविष्य की चीज़ों को जानना, भविष्य।
अब है प्रबंध की विशेषताएं। तो प्रबंध की विशेषताएं, जो कुछ विशेषताएं वो निम्नलिखित हैं। जैसे पहला है सर्वमान्य या सार्वभौमिक। हमने भी बात करी कि प्रबंध की आवश्यकता सभी प्रकार के संगठनों में होती है, चाहे वो घर की बात कर रहे हों, स्कूल की बात कर रहे हों, किसी व्यावसायिक संगठन की बात कर रहे हों, सामाजिक संगठन की बात कर रहे हों या राजनीतिक संगठन की, ठीक है ना। जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो भी Management में Management करती हैं, उनके यहाँ भी Management का उपयोग किया जाता है। तो प्रबंध की आवश्यकता विद्यालयों में भी है, महाविद्यालय में, विश्वविद्यालय, अस्पताल, बड़े संगठनों जैसे रिलायंस हो गया, टाटा हो गया, और आपकी छोटी सी पंसारी की जो दुकान है उसमें भी होती है। अतः ये क्या है, ये एक सार्वभौमिक क्रिया है, यूनिवर्सल क्रिया है, जो कि सभी संगठनों में समान आवश्यक तत्व के रूप में उपलब्ध रहती है, उपस्थित रहती है। अगला है प्रबंध उद्देश्यपूर्ण है। उद्देश्यपूर्ण का मतलब क्या है कि प्रबंध किसी एक उद्देश्य के लिए काम करता है, ठीक है ना। कुछ उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए ही आपको पता है, जब कोई आप संगठन बनाएंगे, जो कंपनी बनाएंगे, अगर अगर मान लीजिए कोई व्यवसाय आप कर रहे हैं तो आपका कुछ उद्देश्य होता है। सबसे प्राथमिक उद्देश्य क्या होता है व्यवसाय में आपका? लाभ कमाना। अधिक से अधिकतम लाभोपार्जन आपका एक लक्ष्य होता है, ठीक है ना, एक उद्देश्य होता है। तो तो जो संगठन का प्रबंध होता है वो सदैव संगठन के उद्देश्यों की प्राप्ति पर केंद्रित होता है। प्रबंध की सफलता आप देखेंगे कि Management वहाँ का सक्सेसफुल है या नहीं है, वो उस बात का पता आप कैसे लगाएंगे कि उसने अपने जो उद्देश्य थे उस संगठन के, उनकी प्राप्ति कितने हद तक की, कितनी उन्होंने उसने उन उद्देश्यों की प्राप्ति की, उसके हिसाब से ही आप प्रबंधन को सफल या असफल कहेंगे। इसके पश्चात है प्रबंध एक सतत प्रक्रिया है। सतत मतलब कंटिन्यूअस, जो कभी रुकती रही है। प्रबंध लगातार चलने वाली प्रक्रिया है। जब तक संगठन रहता है प्रबंध की प्रक्रिया सतत रूप से चलती रहती है। प्रबंध के बिना संगठन का कोई कार्य नहीं हो सकता है, ठीक है। उत्पादन, बिक्री, संग्रहण, ये सारी क्रियाएं क्या हैं, ये सभी के लिए, इन सभी के लिए प्रबंध आवश्यक है। जब तक ये प्रक्रियाएं चलती हैं प्रबंध की आवश्यकता बनी रहती है। अगला है प्रबंध एक परस्पर जोड़ने वाली प्रक्रिया है। इसका क्या मतलब है कि सभी काम, जो क्रियाएं या प्रक्रियाएं जो हैं वो परस्पर मिश्रित होती हैं, और प्रबंध का कार्य क्या होता है कि उन्हें एकत्र कर एकत्रित कर समन्वय द्वारा उचित उद्देश्यों की पूर्ति करना। मैंने कहा था ना समन्वय, समन्वय बहुत आवश्यक है। समन्वय क्या होता है, सारी जो क्रियाएं हैं उनको इकट्ठा करता है। तो मनुष्यों, मशीनों और समूह के रूप में व्यक्तिगत प्रयासों के समन्वय के अभाव में संगठन के उद्देश्यों की पूर्ति करना असंभव हो। तो Management क्या है, प्रबंध क्या है, वो परस्पर जोड़ने वाली प्रक्रिया भी है। क्यों? क्योंकि उसमें समन्वय भी सम्मिलित है।
अगला है प्रबंध अमूर्त है। अमूर्त है का मतलब है वो दिखाई नहीं देता है, ठीक है ना। प्रबंध ना तो वो स्थान है जहाँ बोर्ड की मीटिंग होती है। बोर्ड की मीटिंग किसको कहते हैं? बोर्ड बोर्ड कहते हैं जो कंपनी होती है उसको चलाने के लिए बहुत एक पाँच छः लोगों का एक, एक मंडल तैयार किया जाता है, इसको निदेशक मंडल कहते हैं। वो कौन होते हैं? वो टॉप Management का हिस्सा होते हैं, जो शीर्ष प्रबंधन है उसका हिस्सा होते हैं। वो ही डिसाइड करते हैं कि जो कंपनी की नीतियां हैं वो और वो कैसी रहेंगी, और बहुत जो बड़े निर्णय हैं वो बोर्ड डिसाइड करता है। तो बोर्ड जहाँ मिलता है, एक जगह पर बैठता है, वहाँ मीटिंग करता है, उसको बोर्ड की मीटिंग कहते हैं। तो लेकिन Management वो नहीं है जो एक आपको बोर्ड की मीटिंग दिखाई दे रही है, और ना ही वो स्थान है जहाँ प्रधानाचार्य अपने कार्यालय में बैठे हुए दिखाई दे रहा है। प्रबंध एक ऐसी शक्ति है जिसे देखा नहीं जा सकता है। इसकी उपस्थिति को केवल नियमों, उत्पाद, कार्य के वातावरण आदि से महसूस किया जाता है। इसका मतलब है प्रबंध अमूर्त है, ठीक है ना, उसकी कोई जो उसकी कोई तस्वीर नहीं है, ठीक है ना, वो दिखाई नहीं देता है। अगला है प्रबंध बहुआयामी है। बहुआयामी है का मतलब प्रबंध के संगठन में बहुत से प्रकार के क्षेत्रों का ज्ञान आवश्यक होता है। क्यों? क्योंकि उसमें मनुष्य, मशीनों, माल, इसके अतिरिक्त उत्पादन, ठीक है ना, वितरण, कैसे बांटना है माल, लेखा, अकाउंटिंग यानी कि, एवं अन्य कई कार्यों का समावेश होता है। बहुत सारे काम Management को करने होते हैं। इसलिए हम पाते हैं कि जो प्रबंध के सिद्धांत हैं, जो Management के प्रिंसिपल्स हैं, और तकनीक अध्ययन के बहुत से क्षेत्र जैसे इंजीनियरिंग, अर्थशास्त्र, समाज विज्ञान, मनोशास्त्र, मानव विज्ञान, ऐसे बहुत सारी जगहों से जो ये Management के सिद्धांत हैं, प्रबंध के सिद्धांत हैं, वो लिए गए हैं, ठीक है ना। इसलिए प्रबंध क्या है? बहुआयामी है। इसके पश्चात है प्रबंध एक सामाजिक क्रिया है। प्रबंध का सबसे प्रमुख अंग जो है वो है समूह में कार्य कर रहे लोगों का व्यवहार और लोगों से व्यवहार। इसमें सम्मिलित है कार्य पर लगे लोगों का विकास और मोटिवेशन यानी कि अभिप्रेरण, उनको डेवलप करना, उनका मोटि-, उनका मोटिवेशन करना और एक सामाजिक इकाई के रूप में उनकी संतुष्टि का ध्यान रखना। तो प्रबंध के सभी कार्य मुख्यतः किससे जुड़े होते हैं? मानवीय संबंधों से। हम देखते हैं कि जो प्रबंध है वो देखता है कि लोगों के बीच जो कर्मचारी हैं और जो अधिकारी हैं उनके बीच आपस के संबंध कैसे हैं, मानवीय संबंध कैसे हैं। अगर मानवीय संबंध नहीं होंगे सही तो औद्योगिक अशांति रहेगी, ठीक है ना, बहुत सारी चीज़ों में विवाद होते रहेंगे और अगर विवाद होंगे तो फिर जो संगठन है या जो व्यवसाय है वो तरक्की नहीं कर पाएगा, ठीक है ना। तो इसलिए जो Management है, प्रबंध है, वो एक सामाजिक क्रिया भी है। अगला है परिस्थिति पर आधारित है। अब जो प्रबंध है वो उसकी जो सफलता है वो परिस्थिति पर निर्भर करती है। अतः परिस्थिति के अनुसार जिस प्रकार की कंडीशन है उसके हिसाब से जो सफलता के स्तर हैं वो बदलते रहते हैं। प्रबंध का कोई एक निश्चित सर्वोत्तम तरीका नहीं होता है, मतलब कोई एक ऐसा तरीका नहीं है कि आप उसको सीख लें तो आपको पूरा पूरी तरीके से आप बहुत बढ़िया मैनेजर बन जाएं। प्रबंध की तकनीक और उसके सिद्धांत सापेक्ष हैं, मतलब रिलेटिव है। तो अगर परिस्थितियां चेंज होंगी तो वो भी परिवर्तित हो जाएंगे। हो सकता है कि आपने किसी एक जगह पर किसी एक कंपनी में जाके किस उन जो परिस्थितियां हैं उनको किसी तरीके से कंट्रोल कर लिया हो, लेकिन ज़रूरी नहीं कि अगर आप किसी दूसरी कंपनी में किसी दूसरी जगह पर पहुंचते हैं तो वही चीज़ें आपकी वहाँ पर अप्लाई हो जाएं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे फैक्टर्स ऐसे होते हैं जो कि अलग होते हैं, ठीक है ना। तो परिस्थितियों पर और जो प्रबंध है उसकी सफलता परिस्थिति पर निर्भर करती है और हर जगह की इस परिस्थिति अलग-अलग होती है, ठीक है। अगला है प्रबंध का महत्व। अब किसी संगठन का अस्तित्व एवं उसकी सफलता मुख्यतः उसके प्रबंध पर निर्भर होती है। मतलब संगठन का अस्तित्व, मतलब अगर प्रबंध ठीक नहीं होगा तो उस संगठन को का खत्म होने का भी खतरा हो सकता है, हो सकता है उसका अस्तित्व ही मिट जाए। और उसकी सफलता, वो कितने हद तक सफल रहता है वो संगठन या व्यवसाय, उसकी सफलता मुख्यतः उसके प्रबंध पर निर्भर होती है, ठीक है ना। कितनी ही अच्छे स्तर के संसाधन उपलब्ध क्यों ना हो, यदि उनका कुशल प्रबंध द्वारा उपयोग नहीं किया जाएगा तो वो बेकार है। यही कारण है कि प्रबंध अध्ययन की हर शाखा में एक विषय के रूप में पढ़ाया जाता है। आजकल हर एक शाखा में चाहे किसी भी चीज़ की आप पढ़ाई कर रहे हो उसमें आपको Management के बारे में ज़रूर पढ़ाया जाता है, ठीक है। और ये ज़रूरी भी है क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि संसाधनों का उचित तरीके से आपको किस प्रकार से इस्तेमाल करना है। अगर आप उपयोग सही तरीके से नहीं कर पाएंगे तो वो कितने अच्छे से अच्छे संसाधन क्यों ना हो, वो सारे के सारे बेकार हो जाएंगे, ठीक है ना। तो प्रबंध का जो महत्व है वो निम्नलिखित कुछ बातों से आपके सामने आ जाएगा। जैसे सबसे पहला जो महत्व है वो है उद्देश्यों की पूर्ति। हमने बात की कि हर एक संगठन का कुछ ना कुछ एक उद्देश्य होता है और उसी प्रकार उसमें कार्य करने वाले कर्मचारी भी कुछ निजी उद्देश्य से काम कर रहे होते हैं जिन्हें वे प्राप्त करना चाहते हैं, ठीक है ना। इसी प्रकार से जो एक संगठन होता है उसके अंदर कई सारे प्रकार के और विभाग होते हैं, उनके भी अपने अलग अलग उद्देश्य होते हैं, लेकिन ठीक है ना, लेकिन उपयुक्त प्रबंध द्वारा ही सही प्रकार की योजना, अच्छे निर्देशन और अच्छे समन्वय एवं नियंत्रण द्वारा ही उद्देश्यों की प्राप्ति सुनिश्चित की जा सकती है। तो इसलिए उचित प्रबंध का बहुत बड़ा महत्व होता है। अगला है स्थिरता एवं वृद्धि। तो प्रबंध का उद्देश्य ये भी होता है कि संगठन के संसाधनों का प्रयोग प्रभावशाली और निपुण तरीके से किया जाए, क्योंकि संसाधन सीमित होते हैं, उनको आप अच्छे तरीके से नहीं करेंगे तो वो आपको नुकसान करेंगे। तो प्रबंध क्रियाओं का नियंत्रण करता है, कार्यों का समन्वय और कर्मचारियों को मोटिवेट करता है, अभिप्रेरित करता है और सदैव बदलते पर्यावरण में संगठन के स्वास्थ्य को बनाए रखता है। इस तरीके से जो प्रबंध होता है वो व्यवसाय को और संगठन को स्थिरता प्रदान करता है और धीरे-धीरे वृद्धि की ओर ले जाता है, धीरे-धीरे उसको बढ़ाता चला जाता है। ठीक है, अगला है परिवर्तन एवं विकास। प्रबंध जो है वो पर्यावरण में हो रहे परिवर्तनों का लेखा जोखा रखता है और भविष्य में होने वाले परिवर्तनों को जानने का प्रयास करता है। हमने पिछली बात की थी, फोरकास्टिंग करते हैं, उसके हिसाब से भी प्लानिंग करते हैं, मतलब योजना बनाते हैं, ठीक है ना। अतः भविष्य में आने वाली चुनौतियों से सफलतापूर्वक निपटने के लिए अच्छी से अच्छी योजना बनाई जाती है, ठीक है ना। प्रबंध भविष्य पर दृष्टि रखते हुए तकनीक, कार्य प्रक्रिया इत्यादि का मानवीय तथ्य के रूप में नियंत्रण विकास करता है, ठीक है। अगला है निपुणता एवं प्रभावशीलता। उचित नियोजन मतलब बहुत अच्छी प्लानिंग, नियुक्तिकरण, सही लोगों को रखना, संगठन, ठीक है ना, सही प्रकार के संसाधन देना, समन्वय, निर्देशन एवं नियंत्रण द्वारा प्रबंध मानवीय प्रयासों में निपुणता मतलब परफेक्शन, इसको कहना चाहिए बहुत अच्छे तरीके से काम करना एवं प्रभावशीलता करने में, प्राप्त करने में सहायता करता है। कौन? प्रबंध, ठीक है ना। अगला है प्रबंध की प्रकृति। तो ये प्रबंध की जो प्रकृति है वो उससे मतलब है कि प्रबंध किस प्रकार से प्रबंध को आप ठीक ढंग से समझ सकते हैं। तो प्रबंध की प्रकृति को हम निम्नलिखित तरीके से समझ सकते हैं। कुछ पॉइंट्स होते हैं, जैसे एक प्रक्रिया के रूप में प्रबंध को आप समझ सकते हैं, एक शास्त्र के रूप में आप देख सकते हैं प्रबंध को, एक व्यक्तियों के समूह के रूप में आप देख सकते हैं प्रबंध को, एक विज्ञान एवं कला के रूप में देख सकते हैं और एक पेशे के रूप में देख सकते हैं, ठीक है ना। तो इसको हम एक एक करके इसके बात कर लेते हैं। सबसे पहले हमने बात की एक प्रक्रिया के रूप में। तो एक प्रक्रिया के रूप में जो प्रबंध है वो संबंधित क्रियाओं, ठीक है ना, जैसे नियोजन, संगठन और नियंत्रण, इन सब का क्या है, एक समूह है। ये सभी क्रियाओं को योजनाबद्ध तरीके से, मतलब ठीक ढंग से उपयुक्त क्रमानुसार किया जाता है। जो सारी की सारी क्रियाएँ होती हैं उनका एक क्रम निश्चित होता है। सबसे पहले आप प्लानिंग करेंगे, उसके बाद जब आपने प्लान कर लिया, योजना बना ली, उसके हिसाब से फिर आप संसाधनों का आवंटन करेंगे, ठीक है ना, उनको संगठित करेंगे, क्या-क्या चीज़ें आपको चाहिए। उसके पश्चात फिर आप नियंत्रण करेंगे मान लीजिए, ठीक है। तो जो आपको क्रियाएँ करनी हैं उनको एक उपयुक्त क्रम के अनुसार आप करते हैं, ताकि जो सारी क्रियाएँ हैं वो समान उद्देश्यों की प्राप्ति पर केंद्रित रहें, ठीक है ना, ताकि आपके जो, जो आपको पता है, जो आपको उद्देश्य प्राप्त करने हैं, उनके लिए उनको, उनकी प्राप्ति के पर उनका ध्यान रहे। तो प्रबंध को सुनिश्चित उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए संसाधनों को संगठित करने और उनके प्रयोग की क्रिया के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है ना। तो प्रबंध का क्या मतलब हुआ कि जो आपके उद्देश्य हैं, जो सुनिश्चित उद्देश्य हैं, जो जिसके लिए आपने अपना संगठन या व्यवसाय बनाया है, उसकी प्राप्ति करने के लिए। जैसे मान लीजिए आपने दुकान खोली है, किसके लिए? प्रॉफिट कमाने के लिए, लाभ कमाने के लिए। तो आप क्या करेंगे, आप संसाधनों को संगठित करेंगे Management की सहायता से। जो संसाधन संगठित करने का मतलब है दुकान पे सामान रखना है, पैसे की व्यवस्था करनी है, ठीक है ना, प्लान करना है कि कौन सा, अब मान लीजिए जाड़ा आने वाला तो जाड़े के हिसाब से सामान रखना है, गर्मी आ रही तो गर्मी के हिसाब से सामान रखना है, उस, उस हिसाब से संगठित करना है और उनके प्रयोग की क्रिया के रूप में भी जाना जाता है। तो जो बहुत सारे काम आपको करने पड़ेंगे दुकान को चलाने के लिए, लाभ कमाने के लिए, उनके प्रयोग की क्रिया के रूप में किसको जाना जाता है? प्रबंध को जाना जाता है, ठीक है ना। तो Management के ये सारे काम होते हैं। अगला है एक शास्त्र के रूप में। तो जो Management है या प्रबंध है वो एक व्यवस्थित ज्ञान का भंडार है, जिसका विकास और वृद्धि जो है वर्षों के प्रयोग एवं शोध के पश्चात हुआ है। इन वर्षों में एकत्रित ज्ञान को, ठीक है ना, पीढ़ी दर पीढ़ी प्रबंधकों को सौंपा गया है। किनके द्वारा? जो पुराने प्रबंधक हैं वो नए प्रबंधकों को, जो पुराने मैनेजर्स हैं वो नए मैनेजर को सौंपते चले जाते हैं और इन्होंने, जो नए मैनेजर हैं उन्होंने इसका प्रयोग अपने कार्यों को संपन्न करने में किया है। तो क्या है, शास्त्र के रूप में जो प्रबंध है वो एक व्यवस्थित ज्ञान का भंडार है। व्यवस्थित मतलब ठीक ढंग से रखा हुआ है, ठीक ढंग से लगाया हुआ। तो प्रबंध अध्ययन की एक अलग शाखा के रूप में है जिसके अपने सिद्धांत एवं व्यवहार हैं। तो अब जो है प्रबंध को हम अध्ययन की एक अलग शाखा के रूप में जानते हैं, ठीक है ना। तो प्रबंध एक शास्त्र के रूप में इस प्रकार से हम बोल सकते हैं। अगला है एक व्यक्तियों के, एक व्यक्तियों के समूह के रूप में। तो अभिबंध जो अभिप्राय है प्रबंध से, प्राय हम ये भी कहते हैं कि एक संगठन में कार्य करने वाले जो मैनेजर्स हैं उनका ग्रुप जो है उसको Management बोलते हैं, ठीक है ना। प्रबंध क्या होता है? एक संगठन में कार्य करने वाले प्रबंधकों का समूह है, ठीक है ना। प्रबंधक अपना कार्य मिलकर एक समूह के रूप में करते हैं। हर, अभी हम आप आगे लेवल पढ़ेंगे, जब प्रबंधकों के स्तर पढ़ेंगे तो उसमें आप आपको थोड़ा सा और क्लियर होगा। तो प्रबंधक जो करते हैं वो सारा लोग एक टीम के रूप में करते हैं, ठीक है ना, टीम वर्क के रूप में काम होता है। तो और व्यवसाय की सफलता किस पर निर्भर करती है? व्यवसाय की सफलता इनमें से किसी एक मैनेजर पर नहीं बल्कि सभी प्रबंधकों की कार्यकुशलता पर निर्भर करती है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से कह सकते हैं कि प्रबंधक जो है वो समूह के रूप में कार्य करते हैं ताकि व्यवसाय के उद्देश्यों को पूर्ण रूप से प्राप्त किया जा सके। तो प्रबंध क्या है? एक समूह के रूप में इस प्रकार से व्याख्यात किया जा सकता है। अगला है एक विज्ञान एवं कला के रूप में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
तो प्रबंध क्या है? प्रबंध में साइंस भी है और आर्ट भी है, दोनों चीज़ें हैं। अब साइंस क्या होती है? साइंस होती है एक सुव्यवस्थित ज्ञान, ठीक है ना। जैसे हमने बात की Management एक सुव्यवस्थित ज्ञान है। क्या होता है? जो कि किसी विषय वस्तु से संबंधित होता है। यह कारण और परिणाम के संबंध को स्थापित करता है। अभी हम बात कर रहे हैं केवल और केवल विज्ञान की, तो विज्ञान की क्या विशेषताएं हैं उनकी बात कर रहे हैं। तो कारण एवं परिणाम मतलब जो किस कारण से कौन सी चीज़ हो रही है और अगर हम वो चीज़ करेंगे तो उसके क्या परिणाम होंगे, तो उसके जो संबंध हैं उसको स्थापित कौन करता है? विज्ञान करता है। तो ये एक सुव्यवस्थित व्याख्या, प्रयोगात्मक विश्लेषण, मतलब साइंस में आप प्रैक्टिकल्स करते हैं, जो चीज़ आपने पढ़ी है वही चीज़ आप उसको लेकर आ जाते हैं, वैसे ही रिजल्ट आपको मिल जाता है, ठीक है ना। आलोचनात्मक विवेचना एवं तर्कसंगत स्थिरता, मतलब जो रिजल्ट है वो आपके बार-बार दोहराए जा सकते हैं। तो आपकी जो चीज़ें हैं, जो वैज्ञानिक तथ्य होते हैं, उनमें एक तर्कसंगत स्थिरता होती है। उदाहरण के लिए हाइड्रोजन के दो अणु और ऑक्सीजन के एक अणु मिलकर पानी की रचना करते हैं, और ये यूनिवर्सली ट्रूथ है। आप कहीं पर भी जाएंगे, पानी कैसा भी लेंगे, वो हमेशा हाइड्रोजन के दो अणु और ऑक्सीजन के एक अणु से मिलकर ही बना होता है। अब किसी भी अगर विषय को आपको विज्ञान कहना है तो उसके अंदर ये जो विशेषताएं वो होनी चाहिए। कौन-कौन सी? सुव्यवस्थित ज्ञान का भंडार उसको होना चाहिए, कारण एवं परिणाम के संबंध को प्रतिपादित कर सकने की भी बात उसके अंदर होनी चाहिए, सिद्धांतों की पुष्टि की जा सके, मतलब जो सिद्धांत आप प्रख्यापित करें, जो सिद्धांत आप बताएं, उनको आप प्रूव कर सकें, दूसरा आदमी उसको उसकी पुष्टि कर सके, ठीक है ना। अगर दोबारा से उस चीज़ को करे तो वैसा ही रिजल्ट आए, पूर्व निर्धारित परिणाम सुनिश्चित कर सके, ठीक है ना। और क्या हो, सार्वभौमिक हो, सब जगह पर एक जैसा ही हो उसका रिजल्ट, या जो जो जहाँ पे भी उसका एप्लीकेशन हो वो एक जैसे ही रिजल्ट दे, सार्वभौमिक हो, सब जगह उसकी मान्यता हो। तो अध्ययन की शाखा के रूप में प्रबंध में ये सभी विशेषताएं हैं। हालांकि इसमें कुछ एक कमी है, एक कमी है, इसलिए प्रबंध को एक विशुद्ध या पूर्ण विज्ञान नहीं कहा जा सकता। वो कमी क्या है? वो कमी ये है कि जो प्रबंध है वो मनुष्यों से संबंधित होता है। इसमें मनुष्य का जो स्वभाव है, मनुष्य का जो नेचर है, उसका भी एक, इसका भी एक कारक होता है, ठीक है ना। अब इसका संबंध क्योंकि मनुष्यों से है, इसलिए बहुत सी बार आप देखेंगे कि पूर्ण निर्धारित परिणाम सुनिश्चित नहीं हो पाते, ठीक है ना। इसके जो, इसके परिणाम संबंधों को हम पूर्व निर्धारित नहीं मान सकते हैं, इसलिए प्रबंध को एक विशुद्ध या पूर्ण विज्ञान नहीं कहा जा सकता। उसे कुछ हद तक विज्ञान कहा जा सकता है, लेकिन पूरी तरीके से उसको विज्ञान नहीं कहा जा सकता, पूर्ण विज्ञान नहीं है, ठीक है। विज्ञान है लेकिन पूर्ण विज्ञान नहीं है। अब जहाँ तक कला का प्रश्न है तो आप जानते हैं उसका अभिप्राय क्या होता है, कौशल द्वारा इच्छित परिणामों को प्राप्त करना। कौशल, जो कौशल होता है ये अलग-अलग व्यक्ति के हिसाब से अलग-अलग होता है, ठीक है। जैसे पेंटिंग की अगर आप बात करें तो पेंटिंग जब आप, आप बनाएंगे, आपका दोस्त बनाएगा, तो हो सकता है कि आपके जो जितना आपका परफेक्शन है, जितना भी आपके स्किल्स है, उसके हिसाब से वो चीज़ चेंज होगी। अगर एक अच्छे चित्रकार आप हैं तो अच्छी पेंटिंग कर पाएंगे, अगर नहीं है तो नहीं कर पाएंगे। तो ये एक निरंतर रूप से व्यक्तिक प्रक्रिया है। कैसी प्रक्रिया है? इंडिविजुअलिस्टिक प्रक्रिया है, ये व्यक्ति के ऊपर डिपेंड करती है, ठीक है ना। और किसी कार्य को करने का कोई सर्वोत्तम तरीका नहीं होता है। जो कला होती है, कला में प्रयास से होता है, ठीक है ना, प्रैक्टिस से चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है ना। यह रचनात्मक है और अभ्यास के द्वारा इसमें सदैव सुधार होता है, ठीक है ना। तो ये कैसा है, एक फील्ड है कला का, रचनात्मक है, ठीक है ना। इसमें आपको बहुत सारी सारी चीज़ें, पॉसिबिलिटीज़ हैं, बहुत कुछ आप कर सकते हैं और अभ्यास के द्वारा इसमें आप सुधार ला सकते हैं, ठीक है ना। इससे अभ्यास के द्वारा इसमें सुधार होता रहता है। और प्रबंध क्या है, इसलिए हम लास्ट में कहेंगे कि प्रबंध जो है, प्रबंध भी आप उसी प्रकार से जैसे जैसे कला है उसी प्रकार से जितना अधिक प्रबंध आप करेंगे उतना ही आप अनुभवी और दक्ष बन जाएंगे और उतने ही अच्छे मैनेजर आप धीरे धीरे टाइम के साथ होते चले आएंगे। तो प्रबंध क्या है, विज्ञान और कला दोनों का जोड़ है। इस तरीके से हम कह सकते हैं कि प्रबंध विज्ञान और कला दोनों का जोड़ होता है। एक पेशे के रूप में, पेशा आपको पता है, पेशा सुव्यवस्थित एवं सुगठित ज्ञान का भंडार होता है। ज्ञानार्जन का इसमें औपचारिक तरीका होता है, मतलब कुछ इंस्टीट्यूट होते हैं जहाँ से आपको पढ़ाई करनी होती है और आचार संहिता बनाने के लिए एक संघ होता है, ठीक है ना। और पेशेवर अपने ज्ञान का समाज के हित में प्रयोग करते हैं एवं अपनी सामाजिक जिम्मेदारी को भली भांति समझते हैं। तो जो सारे जो गुण हैं, अधिकतर गुण अब Management के अंदर मौजूद हैं, इसलिए जो जो प्रबंध है, प्रबंध भी अब पेशे के रूप में माना जाता है, ठीक है। आज प्रबंध पूर्ण रूप से एक पेशा माना जाता है। क्यों? क्योंकि ये भी एक सुव्यवस्थित एवं सुगठित ज्ञान का भंडार है, इसमें भी ज्ञानार्जन का औपचारिक तरीका है, इसकी अलग किताबें हैं, इसके अलग सिद्धांत हैं, ठीक है ना। इसके अलग कॉलेजेस हैं, अब Management के कॉलेजेस भी खुले हुए हैं, आपने देखे होंगे बहुत सारे, जहाँ पे MBA होते हैं, बीबीए होते हैं, ये सब क्या है, ये सब Management लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है ना। तो एक, एक मतलब एक, एक, एक इंस्टीट्यूट भी हो गए, उसके ज्ञानार्जन का औपचारिक तरीका हो गया। आचार संहिता बनाने के लिए संघ भी होते हैं, ठीक है ना। जैसे अमेरिकन Management एसोसिएशन है, इंडिया में अखिल भारतीय प्रबंध संघ है, ठीक है ना। तो ये बहुत सारी चीज जो संस्थाएं हैं जो कि आचार संहिता बनाती हैं मैनेजर्स के लिए, ठीक है ना। और मैनेजर्स भी अपने विशिष्ट ज्ञान का समाज के हित में प्रयोग करते हैं और अपनी सामाजिक जिम्मेदारी को भली भांति समझते हैं। इसलिए आज प्रबंध को पूर्ण रूप से एक पेशा माना जाता है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में हम बाकी की बात करेंगे। और आपके सामने वही व्हाट्सएप नंबर अपने रख रहा हूँ और इंस्टाग्राम पे भी आप हमको फॉलो कर सकते हैं इस, इस आईडी के साथ, ठीक है। और आप लोगों से अंत में फिर वही एक अनुरोध रहेगा कि आप लोग अपने जानने वाले, अपने दोस्त जो कि किसी भी हिंदी माध्यम के बोर्ड से पढ़ रहे हों और इंटरमीडिएट हाई स्कूल में पढ़ रहे हों, उनके साथ हमारी इन वीडियोस को, हमारे चैनल को जरूर शेयर कीजिएगा। और साथ में ये बता देता हूँ कि जब हम ये पाठ अभी ख़त्म करेंगे, मेरे ख्याल से इसमें तीन वीडियो लगेंगे, क्योंकि मैं आधे घंटे से ज़्यादा का वीडियो बनाना प्रेफर नहीं करता हूँ, बहुत लंबा हो जाता है। तो जब हम इसको कंप्लीट कर लेंगे फिर मैं इसके जो महत्वपूर्ण सवाल हैं इस इस चैप्टर के, उसके बारे में आपसे डिस्कशन करूँगा, ठीक है ना। तो तब तक के लिए धन्यवाद।